हेलो दोस्तों मैं हम सुप्रो और विट इस डॉट इन पे आपका स्वागत है आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी लौकी के छिलके की मुझे तो लौकी का जो छिलका होता है उसे जनरली हम लोग निकाल के हटा देते हैं लेकिन अगर आपके पास औरगेनिक लौकी है या फिर अगर आप खुद ग्रो कर रहे है लौकी या फिर अगर आपको ऐसे भी बाहर से मार्केट से भी ला रहा है जहां प्लगरा पेस्टी साइड तो आप किजे कि पहले उसके चिलके को निकाल लेजे और फिर उसे वेनिकर वाटर से अच्छे से अच्छे से बूलीजे भी जग इसको इस पुचिया रर्सिपी में इस तमाल कर सकते हैं तो आइए आज मैं आपको एक डिफरेंट रसिपी बनाना सिखाऊं की इस लौकी के चिलके से तो आएए बनाना स्टार्ट करते दोस्तों लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्स्प्राइब कर लेजे अगर यह वीडियो आप फेस्बूक पे देख रहे हैं तो हमारे पेस्बूक पेज को लाइक कीजिए और हमें इंस्टाग्राउं पर फॉलो कीजिए ताक पे आप जो पिलर होता है उसका इस्तमाल ना करें क्योंकि उससे यह बिल्कुल पतला हो जाएगा और यहां पे हमें थोड़ा सा मोटा चिलका चाहिए तो मैं चाको का इस्तमाल करके देखिए मोटे मोटे चिलके उतार चुकी हूँ अब इससे एक कंटेनर में डाल देंगे और साथी में पानी डालके हम लोग इसमें थोड़ा सा वेनिकर डालेंगे वेनिकर जो होता है जो भी इंसेक्टिसाइड अगर आपके फल या सबजी से आपको हटाना है तो वेनिकर उसमें बहुत अच्छा काम करता है मैं यहाँ पे एपल साइडर वेनिकर का इस्तमाल कर हुआ छाहे तो जो नॉर्मल भेनिकर होता है उस्तामाल कर सकते हैं इससे वैसी है हम लोग उसदेर रख देंगे और यहां पर मैं लोका इस्तं Mueller किया है आप पुर्छ चाहे लेंगे थैलेंगे फिर उसे हमें कट करना है आप अपने तरीके से से कट कर सकते हैं मैं थोड़ा पतला काट रही हूं क्योंकि यह जल्दी कुख हो जाएगा अगर पतला रहेगा अब जो हमारे पास जो लौकी के चिलके हैं उन्हें भी हम लोग अच्छे से कट कर लेंगे और मैं यहां पर प्याज का इस्थमाल नहीं कर रही हूं इसलिए बस हरी मिर् जीरे का चौक लगाऊंगी अब एक पैन में हम लोग एक चमच के करीब सरसो तेल ले लेंगे फिर एक चोटे चमच जीरा डालेंगे और जो हरी मिर्च है स्लिट की हुई वो डालके फोरल लगा लेंगे और फिर आलू पहले डालेंगे ताकि आलू कुख हो जाए क्योंकि जो लॉकी का चिलका होता है उसे कुख होने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है अब हलका जब कुख हो जाए फिर हम लोग लॉकी का चिलका भी उसमें डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे अगर आपको क्रिस्पी चाहिए तो इसे ढखके नहीं पकाना है अगर आपको नॉर्मल चाहिए तो आप इसे ढखके पका सकते हैं कोई भी रेसिपी को अगर आपको क्रिस्पी करना है तो कभी भी ढख के ना पकाएई अब देखिए इसकी रोहनेश खतम हो चुकी है तो फिर हम लोग हल्दी चोटी चमश डालेंगे इसमें और फिर इसमें स्वादनुसार हम लोग नमक डालेंगे मैं नमक इसी तरह स्प्रेट करते हुए डालती हूँ इस प्रोसेस को अगर आप फॉलो करेंगे तो कभी भी आपके खाने में जादा या कम नमक नहीं आएगा पूरा को अच्छे से कवर करते हुए बस आप और यह देखिए मैं ढखके पका रहे हूँ क्योंकि मुझे क्रिस्पी नहीं चाहिए यह देखिए बिल्कुल पक चुका है तो हमारी रेसिपी जो है वो बिल्कुल तयार है तो आप भी बनाएए दोस्तों और अपनी एक्स्पीरिंस हमारे साथ जरूर सेर कीजें थैंक्यो तोस्तों